यह मधुमक्खी का घर है इसमें दो खंड होते हैं नीचे का हिस्सा शिशू खंड और उपर का हिस्सा मधुखंड कहलाता है शिशू और मधुखंडों में बीस चौकटे होती है जिसमें उप्युक्त मौनांतर होता है इन चौकटों में मौमी छत्ता घर लगा कर बकसा में इस प्रकार लटकाई जाती है बकसे को लकडी या लोहे के बने हुए 15-25 इंच उजे स्टेंड पर रखा जाता है ताकि चीटी और अन्य शत्रू इस पर आसानी से ना चट सके